आज देखी है हमने bhediya, एक्सपीरियंस कैसा रहा बताते हैं कुछ चंद मिनटों में। जिस चीज़ ने इसका सबसे ज़्यादा हाइप बढ़ाया था ना, stree, आगे पता चल जाएगा है कि नहीं। तो भाई स्टार्टिंग तो बहुत अच्छी थी, लेकिन पता नहीं था कि आगे जाके क्या क्या होने वाला है। कुछ लापता था इसमें, क्या लापता था बताता हूँ मैं। शुरुआत पॉजिटिव पॉइंट से करते हैं। पहला पॉइंट जैसा कि हमेशा रहता है, बीजीएम। बहुत ही अच्छा बीजीएम है, जो इसमें सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेड था ही, क्योंकि bhediya movie है, वेयरवुल्फ का कंसेप्ट है, तो बीजीएम तो इफेक्टिव और धमाकेदार होना ही है। दूसरा पॉइंट वीएफएक्स और सीजीआई। ऐसा लग रहा था कि हाँ कुछ क्रिएटिव दिखाने की कोशिश की है, आदि पुरुष की तरह नहीं था कि भाई बैकग्राउंड अलग चल रहा है और कैरेक्टर अलग चल रहा है, जो कि इन्होंने बहुत अच्छी मेहनत की है। जो इनका बजट है वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्होंने वीएफएक्स और सीजीआई पे लगाया है, इसीलिए ये चीज़ आंखों को एक अलग ही ठंडक पहुंचा रही थी। लिटरली ठंडक नहीं पहुंचा रही थी, सेटिस्फैक्शन था मतलब। और हाँ, थ्री डी में देखोगे तो मजा आएगी, बिल्कुल डेफिनेटली बहुत मजा आएगी, पर एडवाइजेबल टू डी है क्योंकि मेजर पार्ट फिल्म का अंधेरे में ही है। तीसरी चीज है सपोर्टिंग कास्ट। इन्होंने जो कॉमेडी ग्रैब करके रखी थी ना, वही सिर्फ कॉमेडी इस पूरी फिल्म में थी, जो कि Abhishek Banerjee, Deepak Dobriyal और Paalin Kabak ने बना के रखी थी। इनकी कॉमिक परफॉर्मेंस इतनी अच्छी थी कि मेन लीड अपने आप इग्नोर हो जाए। चौथी चीज इनोवेटिव कंसेप्ट। ऐसा कुछ भी पहले बॉलीवुड में बना नहीं है। एक इच्छाधारी bhediya जो एक के बाद एक लोगों को खाते जा रहा है। पांचवी चीज आती है कनेक्शंस। कनेक्शंस जो बिठाया ना उन्होंने stree से इस कहानी का, वो बहुत ही बढ़िया है और बहुत सेटिस्फाइंग भी है और लॉजिकल भी है। छठवीं चीज है स्क्रीन प्ले। जिस तरह से पूरी फिल्म को इन्होंने प्रेजेंट किया है ना स्क्रीन पे, इससे ये मूवी थोड़ी देखने लायक हो गई थी। और जो लास्ट है सातवीं चीज, वो थी एंडिंग। एंडिंग बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड थी नहीं कि ऐसा कुछ एंड होगा। अचानक से बस एकदम सॉफ्ट तरीके से एंड they दिया। सिर्फ अनएक्सपेक्टेड थी एंडिंग इसलिए अच्छी लगी, लेकिन एंडिंग थोड़ी कुछ और होती तो ज्यादा मजा आती। तो ये थे पॉजिटिव पॉइंट्स। अब करते हैं शुरुआत नेगेटिव से, जो कि अगर देखने जा रहे हो मूवी तो ये मेन चीज है। सबसे पहली और मेन चीज, एक्सपेक्टेशन रखना ही मत इस फिल्म से। सारी एक्सपेक्टेशन घर पे छोड़ के जाना जब भी फिल्म देखने जाओ तो, क्योंकि जो कुछ एक्सपेक्ट करोगे ना इससे कि ये कॉमेडी दिखाएगी या हॉरर दिखाएगी, कुछ भी नहीं है इसमें। सब कुछ अता पता लापता है। जो बस सपोर्टिंग कास्ट की थोड़ी बहुत कॉमेडी है वही कॉमेडी है, और वो बहुत ही थोड़ी है। दूसरी चीज जो सबसे ज्यादा इंटरेस्ट था मुझे कि भाई इसके सॉन्ग्स जो हैं वो थिएटर में सुनने में बहुत मजा आएगा। गाने चल रहे थे, बस बेवजह चल रहे थे, ना कोई फील ना कोई वाइब। तीसरी चीज सिंपल सा वरुण, बहुत ही सिंपल कैरेक्टर था, कुछ इनोवेटिव नहीं था जो ये कुछ उभार के कर पाए। तो सिंपल वरुण कैसे हैं वो तो हर कोई जानता ही है, थोड़ी सी ओवर एक्टिंग वाले। इनका जो अच्छा पार्ट था वो सिर्फ भेड़िए का ट्रांसफॉर्मेशन जब था वही अच्छा पार्ट था। ट्रांसफॉर्मेशन वाली परफॉर्मेंस के अलावा बाकी सब कुछ एवरेज परफॉर्मेंस था इनका। और बात करें kriti sanon की, तो भाई इनका तो कैरेक्टर ही बहुत छोटा सा था, शुरू होने से पहले खत्म हो गया। चौथी चीज ये थी कि इन्होंने सोशल मैसेजेस को इतना सारा डाल दिया था ना, इतने सारे टॉपिक्स कवर कर दिए थे कि इनका हॉरर कॉमेडी तो कहीं छूट ही गया। हर मूवी में सोशल मैसेज की एक लिमिट होती है, उसे बरकरार रखो बस, एक या दो, उससे ज्यादा दिखाओगे तो वो चीज़ें भटकती हुई दिखेगी। पर मैसेजेस काफ़ी अच्छे थे, जैसे नॉर्थ ईस्ट का मैसेज और सेव एनवायरनमेंट का। पांचवी चीज़ जो आती है वो थी स्क्रिप्ट, बहुत ही सेंसलेस और बस बिना सर पैर के चल रही थी। छठवीं चीज़ आती है हॉरर, थोड़ा सा तो हॉरर कहीं ना कहीं डाल देते हैं, बिल्कुल भी हॉरर नहीं डाला तो फिर हॉरर कॉमेडी जेनर है ही क्यों जब दोनों चीज़ें है ही नहीं इसमें। और हाँ, लास्ट चीज़ जो है ना बहुत अजीब सी लगी मुझे, मुझे कहीं ना कहीं ना जंगल बुक वाली फीलिंग आ रही थी। ऐसा लग रहा था कि ये कोई छोटे बच्चों की मूवी है जिसकी कहानी एक्सपेक्टेड है। पूरी मूवी में कोई ऐसा सीन था जिसमें पब्लिक खुल के हंसी हो और कॉमेडी फील हुई हो, वो मिड क्रेडिट सीन था। तो हाँ, सबको जाना था ना stree आई कि नहीं आई, तो भाई निराशा मिलने वाली है। stree नहीं आई पर उससे जुड़े कनेक्शंस आए, धोखा मिला है हमें, पर जो मिड क्रेडिट सीन था वो सेटिस्फाई कर देता है उसे। तो भाई ये था मेरा रिव्यू, जाके देखो कैसी लग रही है आपको मूवी और आके बताना मेरे कमेंट्स में कि आपका क्या नजरिया है। और मेरे ख्याल से ये सिर्फ एक बेस फिल्म थी आगे की स्टोरी डेवलपमेंट के लिए। प्लीज सब्सक्राइब करके जरूर जाना, इतना प्यारा सा लाल बटन है, दबा दीजिए बेल आइकन के साथ। और मेरे वीडियो अच्छे लगे अगर तो प्लीज़ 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 शेयर करो और ग्रो करने में सपोर्ट करो मुझे। और इंस्टाग्राम हैंडल को मत भूलना, वहाँ पे भी काफ़ी सारे शॉर्ट reviews आते हैं, तो फॉलो कर लो उसे भी।